Hello learners, welcome to online study bites. मैं हूं प्रतीक्षा और जैसे कि सुनने में आ रहा है कि 2021 में काफ़ी सारी वैकेंसीज आ सकती हैं, लेकिन अभी आ, कोई भी कंफर्मेशन नहीं है, पर चांसेस हैं कि ये वैकेंसीज आएँ। जिसमें सबसे पहले TGT PGT की वैकेंसीज़ है, जिसका आवेदन की प्रक्रिया स्टार्ट हो गई थी, लेकिन अब उसका संशोधित विज्ञापन आना बाकी है, जिससे कि ये आवेदन की प्रक्रिया पुनः आरंभ होकर जल्दी से एग्ज़ाम हो और लोगों को पता चले कि वह टीजीटी या पीजीटी के पद पर पहुँचे या नहीं पहुँचे। इसके बाद जो दूसरी वैकेंसीज आएगी वो UPTET के बाद सहायक अध्यापक यानी कि जूनियर एडिट स्कूल्स में अध्यापकों की भर्ती के लिए आने वाली है, जिसमें 1894 पद खाली हैं, जिसमें 390 जो पद हैं वो प्रधानाध्यापक के हैं और बाकी के 1500 जो चार पद हैं वो सहायक अध्यापक के लिए हैं। लेकिन ये जो वैकेंसीज आ रही हैं ये आपके लिए बहुत आसान नहीं होंगी, क्योंकि कंपटीशन जो है वो बहुत ज़्यादा टफ है। आपके साथ साथ इतने सारे अभ्यर्थी होंगे जो एग्ज़ाम देंगे और वो पूरी तैयारी करके अपने एग्ज़ाम को देने पहुँचेंगे। इसके अलावा एक और वैकेंसीज सुनने में आई है इक्यावन हज़ार शिक्षक भर्ती की, जो कि प्राइमरी स्कूल्स के शिक्षकों के लिए होगी। उसमें भी काफ़ी सारी संख्या में, लाखों की संख्या में उम्मीदवार होंगे। तो आप खुद ही सोच सकते हैं कि आगे आने वाले समय में कितना टफ कंपटीशन होने वाला है और एग्ज़ाम का जो पेपर होगा वो भी आसान नहीं होगा, जो लेवल होगा वो भी आसान नहीं होगा। उसके लिए आपको प्रिपेयर होना पड़ेगा, अभी से तैयारी करनी पड़ेगी। जैसे कि शिक्षकों के 1894 पदों को के सवा छः लाख उम्मीदवार हैं और इस दौरान सवा छः लाख ने पास की है उच्च प्राथमिक स्तर की परीक्षा। जैसा कि आप जानते हैं कि जो 1894 पद हैं, जिसमें 1504 पद सहायक अध्यापक के हैं, उन पर वही अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं जिन्होंने उच्च प्राथमिक विद्यालय की परीक्षा को पास किया है। और ये जो परीक्षा पास करने वाले अभ्यर्थी हैं, क्योंकि ये जो जॉब है सहायक अध्यापक की जूनियर हाई स्कूल्स में, ये सबसे इससे पहले जुलाई 2013 में निकली थी। उसमें उच्च प्राथमिक स्कूलों में विज्ञान व गणित विषय के उनतीस हज़ार तीन सौ चौंतीस सहायक अध्यापकों की भर्ती शुरू हुई थी। इसके बाद लगभग आठ साल बीतने के बाद कक्षा छः से आठ तक के स्कूलों में भर्ती अब होने जा रही है। आठ साल हो चुके हैं और इन आठ साल के दौरान सात बार ये उच्च प्राथमिक स्तर की टेट परीक्षा हो चुकी है और इस टेट परीक्षा में छः लाख छब्बीस हज़ार तीन सौ पैंतीस अभ्यर्थी जो है पास हो चुके हैं।
इसमें इनमें से कुछ अभ्यर्थी किसी वैकेंसीज को प्राप्त कर लिया है, किसी ने नहीं किया है, फिर भी अभी भी ये जो संख्या है वो लाखों में ही है। इसके अलावा जो ये एग्ज़ाम होगा ये इस UPTET 2021 के बाद होगा और UPTET 2021 में भी उच्च प्राथमिक स्तर की परीक्षा में लाखों की संख्या में उम्मीदवार बैठने वाले हैं, तो उसमें भी काफ़ी लोग पास होंगे। तो ये जो संख्या है वो 7 से 8 लाख करीब जाने वाली है और ये जो पदों की संख्या है वो सिर्फ मान लीजिए 1504 ही है। और 1504 में आपको 6-7 लाख लोगों से आपका कंपटीशन होगा और हर कोई आपसे बेहतर ही है जब तक आप अपने आप को बेहतर नहीं बनाते हैं। तो ये चीज़ चलती रहेगी और इन अभ्यर्थियों को अब तक किसी भर्ती में मौका नहीं मिल सका है। इसमें केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा में सफल अभ्यर्थियों की संख्या जो है वो शामिल नहीं है। अभी तो कुछ ऐसे अभ्यर्थी हैं जिन्होंने सी टेट का पेपर 2 भी पास कर लिया है। ये सिर्फ जो संख्या बताई जा रही है 6 लाख की, वो यूपी टेट पास कर चुके अभ्यर्थियों की है। यदि सी टेट पास अभ्यर्थियों की संख्या को जोड़ लें तो उम्मीदवारों की जो कतार है वो कहीं अधिक लंबी हो जाएगी। गौरतलब है कि विशेष सचिव शासन आर वी सिंह ने सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी को 18 जनवरी को भर्ती के संबंध में गाइडलाइन भेजते हुए जल्द भर्ती परीक्षा कराने के निर्देश दिए हैं। हालांकि अभी कुछ बिंदुओं पर स्थिति जो है वो स्पष्ट नहीं है, लेकिन जल्द ही प्रक्रिया शुरू होने की उम्मीद जताई जा रही है। तो ये जो प्रक्रिया है ये 2 से 3 माह में स्टार्ट हो सकती है, पर उम्मीद करते हैं कि यूपी टेट के बाद ही ये प्रक्रिया स्टार्ट होगी। तो आपके पास काफ़ी समय है। अगर आपने यूपी टेट क्लियर नहीं किया है तो आपको यूपी टेट की तैयारी के लिए भी आपके पास समय है, लेकिन आपको बैठना नहीं है हाथ पे हाथ रख के, आपको पढ़ाई अभी से स्टार्ट करनी है क्योंकि कंपटीशन टफ होने जा रहा है। UPTET paper 1 हो या पेपर 2 हो, वो भी इतना आसान नहीं है क्लियर करना, आपको उसके लिए भी लगना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी। और उसके बाद जो सहायक अध्यापक के पेपर होंगे वो भी इजी नहीं आने वाले हैं, और इजी आ भी गए तो कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, टफ भी आ गए तो भी कंपटीशन ज़्यादा है, क्योंकि आपसे बेहतर भी बहुत लोग हैं जो अपनी तैयारी को जारी रख रहे हैं। तो आप भी अपनी पढ़ाई को ऐसे ही ना जाने दें, तैयारी करते रहें। यही सजेस्ट करूँगी कि आप अभी से पढ़ना स्टार्ट कर दें, अभी से अपना टाइम टेबल बना लें। ये सोचें कि जल्द ही वैकेंसी आएगी और हमें उस वैकेंसी में अपनी एक सीट जो है वो रिज़र्व करनी ही करनी है, उसे बुक करना ही करना है। तो ये सोच के साथ आप पढ़ते रहें, हर सब्जेक्ट की तैयारी करते रहें, हर सब्जेक्ट को पढ़ते रहें, जो भी बुक मिले उसमें जो ज्ञान मिल रहा है उसको समेट लें, ठीक है। तो अभी के लिए इतना ही। कोई भी न्यूज़ आती है किसी भी जॉब से संबंधित आप तक पहुंचती रहेगी। अभी के लिए इतना ही। Bye bye, take care and thanks for watching.